हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, एसएससी जीडी की जो परीक्षा है वो जनवरी महीने से शुरू हो रही है और इस बार दोस्तों सिलेक्शन पक्का करना है आपको यहीं से, क्योंकि रोज़ाना आपको एसएससी जीडी का क्लास मिलता है यहाँ पे। और आज के इस क्लास में हम जीके जीएस के मोस्ट सिलेक्टेड क्वेश्चन ही करने वाले हैं और ये क्वेश्चन बिल्कुल पेपर वाले प्रश्न है। जी हाँ, जो आपके जीडी परीक्षा 2023 में जो क्वेश्चन आएंगे हूबहू वही क्वेश्चन लेकर आया हूँ जीके जीएस का। तो पूरा वीडियो सभी के सभी एंड तक देखिएगा और ये क्वेश्चन ही आपके जीडी परीक्षा 2023 में आएंगे, तो पूरा वीडियो देखना एंड तक। वीडियो को जिसने भी अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक शेयर कर दें। इसके साथ में चैनल को जिसने भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, क्वेश्चंस आपके स्क्रीन पे आ गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आज का, भारत के प्रथम मिस यूनिवर्स कौन बनी थी? साथ साथ में आप सभी को हर एक क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके बताना है। Who became the first Miss Universe of India? First Miss Universe of India ये अभिनेत्री सुष्मिता सेन बनी थी। ऑप्शन बी जिन्होंने भी आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। कब बनी थी? तो 1994, 1994 में सुष्मिता सेन भारत के प्रथम मिस यूनिवर्स बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू है, हीमोग्लोबिन में कौन सा पदार्थ पाया जाता है? Which substance is found in haemoglobin? अब आपको एक चीज़ पता होगा, जो हमारा रक्त का जो रंग लाल होता है ना, वो हीमोग्लोबिन के कारण ही होता है। अब क्यों होता है? क्योंकि हीमोग्लोबिन में पदार्थ के रूप में आयरन, लोहा पाया जाता है। यही आपको बताना था इस क्वेश्चन में। तो जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन डी दिया है उन सभी का आंसर बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्वेतांबर और दिगंबर किस धर्म की शाखाएं हैं? Shwetambar and Digambar are branches of which religion? देखिए, श्वेतांबर और दिगंबर ये दोनों ही जैन धर्म की शाखाएं हैं। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन बी को किया है उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। पूरा वीडियो जरूर देखिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन ही छपने वाला है आपके एग्जाम में, हूबहू यही क्वेश्चन आएगा। शुद्ध जल का क्वथनांक कितना होता है? What is the boiling point of pure water? Pure water का बॉइलिंग पॉइंट बताना है, तो बताइए क्या होगा इसका आंसर। तो जो भी आंसर दे रहे हैं ऑप्शन डी को 100 सेल्सियस, 100 डिग्री सेल्सियस, उन सभी का आंसर बिल्कुल राइट होगा। 100 डिग्री सेल्सियस होता है शुद्ध जल का क्वथनांक। अगर आपसे फारेनहाइट में पूछ ले तब कितना कहोगे आप? 212 डिग्री फारेनहाइट में होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शहद में मुख्यतः कौन सा पोषक तत्व होता है? वैसे आपको बता दूं, विटामिन, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट ये तीनों ही शहद में पोषक तत्व के रूप में मौजूद होते हैं। पर आपको बताना है, यहाँ पे मुख्यतः बताना है कि मेन कौन सा इनमें से पोषक तत्व शहद में मौजूद होता है। तो जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन सी को किया है कार्बोहाइड्रेट्स, ये आपका आंसर बिल्कुल राइट होगा, क्योंकि शहद में मुख्यतः जो पोषक तत्व पाया जाता है वो कार्बोहाइड्रेट ही पाया जाता है। अगला क्वेश्चन, शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? Who founded Shanti Niketan? Shanti Niketan की स्थापना रविंद्रनाथ टैगोर जी ने की थी। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन सी को किया है उन सभी का आंसर बिल्कुल राइट होगा। अगला क्वेश्चन है, वेबसाइट का मुख्य पेज क्या कहलाता है? What is the main page of the website called? Website का मुख्य पेज होम पेज कहलाता है। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन बी को किया है उनका आंसर बिल्कुल राइट है। अगला क्वेश्चन, विश्व श्रम दिवस कब मनाया जाता है? When is world labour day celebrated? बताइए क्या इसका करेक्ट आंसर होगा। दोस्तों अगर आप आंसर कर रहे हैं एक मई को तो आपका आंसर बिल्कुल सटीक है, क्योंकि एक मई को हम वर्ल्ड लेबर डे सेलिब्रेट करते हैं, विश्व श्रम दिवस। Option C will be the correct answer. और 29 अगस्त को आपको पता होगा मेजर ध्यानचंद जी के जन्म दिवस के रूप में पूरे भारत भर, भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में 29 अगस्त को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, विश्व में सर्वप्रथम लिखित संविधान कहाँ लागू हुआ था? Where did the first written constitution come into force in the world? देखिए विश्व में सर्वप्रथम जो लिखित संविधान है ये आपका लागू हुआ था अमेरिका में। तो जिन्होंने भी आंसर अमेरिका किया है उनका आंसर बिल्कुल राइट होगा। अब आपके मन में एक चीज चल रहा होगा कि सबसे बड़ा लिखित संविधान किस देश का है, तो ये भी सुन लीजिए, सबसे बड़ा लिखित संविधान है हमारे भारत देश का, ठीक है। और अगर क्वेश्चन में ऐसे पूछ ले कि ऐसा कौन सा देश है दुनिया में जिसका कोई भी लिखित संविधान है ही नहीं, तब आपका आंसर क्या होगा? इंग्लैंड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उससे पहले जिसने भी इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है फटाफट से आप लाइक कर दें इस वीडियो को, साथ में आप इस वीडियो को शेयर भी कर दें अपने सभी दोस्तों तक इस वीडियो को पहुंचाने के लिए। और ऐसी ही वीडियो रोजाना देखना चाहते हैं तो चैनल के साथ परमानेंटली जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, विश्व में सबसे अधिक कॉफी उत्पादक देश कौन सा है? देखिए, which is the most coffee producing country in the world? Most coffee producing country in the world है ब्राजील। तो जिन्होंने भी ब्राजील आंसर दिया है कमेंट में उन सभी का आंसर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्युत चालकता की दृष्टि से अधातु तत्व की प्रकृति क्या होती है? देखिए friends, what is the nature of non metallic elements in terms of electrical conductivity? विद्युत चालकता की दृष्टि से अधातु तत्व की जो प्रकृति होती है वो इंसुलेटर की भांति होती है, यानी कि कुचालक होती है। ऑप्शन बी आपका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजयवाड़ा ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है?
Vijayawada is situated on the banks of which river? Vijayawada की बात करते हैं तो ये कृष्णा नदी के किनारे पे बसा हुआ है। ऑप्शन यहाँ पे ए जो भी आंसर कर रहे हैं उनका आंसर बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है? What is the speed of sound in air? वायु में ध्वनि की चाल 332 मीटर पर सेकंड होती है। तो जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन ए को किया है उनका आंसर राइट है। अगला क्वेश्चन, लाल किला कहाँ पे स्थित है? अब इससे आसान क्वेश्चन नहीं हो सकता, कभी-कभी एक दो आसान क्वेश्चन भी आपके पेपर में आ जाते हैं। Where is the Red Fort located? तो ये आपका दिल्ली में स्थित है। अब इससे एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि इसका निर्माण किसने करवाया था? तो इसका निर्माण मुगल सम्राट शाहजहां ने करवाया था। ठीक है, याद रखिएगा, ताजमहल और लाल किला दोनों का जो है ना निर्माण शाहजहां ने ही करवाया था। अगला क्वेश्चन, रोम किस देश की राजधानी है? Rome is the capital of which country? Rome आपको पता होगा इटली देश की राजधानी है। तो जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन ए किया है उनका आंसर राइट होगा। ईरान की तेहरान है, इराक की बगदाद है। अगला क्वेश्चन, रूस की जो बोल्शेविक क्रांति है वो कब हुई थी? When did the Bolshevik revolution of Russia take place? रूस की बोल्शेविक जो क्रांति है ये 1917 में हुई थी। जिन्होंने भी आंसर ऑप्शन डी किया है उनका आंसर बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? When was the National Development Council formed? When was the National Development Council formed? तो इसका जो फॉर्म हुआ था ये, ये 6 अगस्त 1952 को राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया था। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन किस वर्ष में किया गया? In which year the National Commission for Women was formed? तो राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन हुआ था 1992, 1992 में। ऑप्शन सी जिन्होंने भी आंसर दिया है उनका आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रावत भाटा परमाणु विद्युत संयंत्र ये कहाँ पे है? Where is Rawatbhata nuclear power plant located? तो ये आपका है राजस्थान में। जिन्होंने भी ऑप्शन भी राजस्थान किया है उनका आंसर बिल्कुल राइट है। सभी का स्कोर लास्ट में कमेंट में चाहिए तो पूरा वीडियो देखिए। अगला क्वेश्चन, किसने कहा कि भारतीय लिखने की कला नहीं जानते हैं? Who said that Indians do not know the art of writing? ये कहा था मेगास्थनीज ने। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में था ये, और इंडिका नामक पुस्तक इसके द्वारा ही लिखी गई है। अगला क्वेश्चन, प्रसिद्ध रोहतांग दर्रा किस राज्य में है? In which state is the famous Rohtang pass located? प्रसिद्ध रोहतांग दर्रा की बात करें तो ये आपका एचपी हिमाचल प्रदेश में देखने को मिलेगा। ऑप्शन बी जिन्होंने भी आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, पृथ्वी किन दो ग्रहों के मध्य स्थित है? Earth is situated between which two planets? पृथ्वी की बात करते हैं तो ये वीनस और मार्स, शुक्र और मंगल दो ग्रहों के बीच में स्थित है।
ऑप्शन बी जिन्होंने भी आंसर किया है उनका आंसर यहाँ पे बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सार्क की स्थापना कब हुई? When was SAARC established? SAARC की स्थापना 1985 में हुई थी। कहाँ पे हुई थी? तो आप कहोगे ये हुई थी ढाका बांग्लादेश में। और एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, सार्क का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? अगर हेडक्वार्टर पूछ ले तो आप कहोगे नेपाल की राजधानी काठमांडू में इसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांगपो नदी किस राज्य से होकर भारत में प्रवेश करती है? Through which state does the Tsangpo river enter India? तो देखिए सांगपो नदी भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य से होकर भारत में प्रवेश करती है। जिन्होंने भी ऑप्शन बी को आंसर किया है उनका आंसर सही होगा। अगला क्वेश्चन, पाक जल डमरू मध्य कहाँ पे है? Where is the Palk Strait located? तो ये आपका भारत और श्रीलंका के मध्य है। ऑप्शन ए जिन्होंने भी आंसर किया है उनका आंसर बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, पीटीआई किस देश की समाचार एजेंसी है? PTI is the news agency of which country? एक क्वेश्चन हमेशा आपको होमवर्क के रूप में देता हूं जिसका आंसर आपको कमेंट करके बताना होता है। आज का होमवर्क क्वेश्चन ये है, 26 नंबर क्वेश्चन का आंसर आप सभी को कमेंट करके बताना है। जिनको भी इसका राइट आंसर मालूम है प्लीज कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे इतिहास के जनक माना गया है? Who is consider the father of history? इतिहास का जनक हेरोडो हेरोडोटस को माना गया है, तो हेरोडोटस आपका राइट आंसर होगा। अगर आपसे पूछ ले कि भारतीय इतिहास का जनक किसे कहते हैं तब आपका आंसर होगा मेगास्थनीज। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक परिषद की स्थापना कब हुई? When was the International Olympic Council established? तो आईओसी की स्थापना 1894 में हुई थी, अठारह सौ चौरानवे में। पर पहला जो आधुनिक ओलंपिक खेला गया था वो आपका अठारह सौ छियानवे में खेला गया था। दोनों अलग क्वेश्चन है। यहाँ पे हमें आईओसी की स्थापना पूछी है, इसलिए हमारा आंसर होगा अठारह सौ चौरानवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक माइक्रोन किसके बराबर होता है? One micron is equal to zero point zero zero one M M. Option B is the right answer. आज का लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? What is the chemical formula of gypsum? C A S O four two H two O, ये होता है जिप्सम का केमिकल फॉर्मूला। अगर यहाँ पे टू की जगह मैं हाफ कर देता हूँ तो वो पी ओ पी का फॉर्मूला हो जाएगा। बताइए इस वीडियो में आपने कितना स्कोर किया। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल को जिसने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सभी के सभी एक साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए। मैं मिलता हूं ऐसी एक और नई वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।